हेलो दोस्तों, बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स निदानात्मक परीक्षण, इंग्लिश में इसको diagnostictest कहते हैं। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है अवध यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के सभी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के लिए। Math, physical science, biological science, history, geography, Sanskrit, Hindi, सभी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स में कई बार रिपीटेड ये प्रश्न पूछा गया है, निदानात्मक परीक्षण और diagnostictest किसे कहते हैं। अगर हम बात करें सेकेंड ईयर की, तो सेकेंड ईयर में पूरा एक यूनिट में ये पॉइंट ही है। सेकेंड पेपर में आप देखेंगे तो कई बार अक्सर आपसे पूछा जाता है कि निदानात्मक परीक्षण diagnostictest किसे कहते हैं। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों diagnostictest, निदानात्मक परीक्षण, निदान का शब्द का निदान मतलब किसी समस्या का निराकरण करना, निदान करना, मतलब निदान शब्द का अर्थ है कारण। अब शिक्षा के क्षेत्र में बालकों की शिक्षा संबंधित कठिनाइयों को जानने के लिए निदानात्मक परीक्षण यानी कि diagnostictest का प्रयोग किया जाता है। diagnostictest का प्रयोग क्यों किया जाता है? शिक्षा संबंधित कठिनाइयों को जानने के लिए, ठीक है, प्रयोग किया जाता है। यह परीक्षण किसी विशिष्ट वस्तु, यहाँ ध्यान दीजिएगा, यह परीक्षण किसी विशिष्ट वस्तु, विषय वस्तु अथवा अधिगम अनुभव के अर्जित ज्ञान की विशिष्टता एवं कमी का मूल्यांकन करता है। मतलब किसी विशिष्ट विषय वस्तु, किसी स्पेशल टॉपिक पे या किसी स्पेशल लेसन पे अगर किसी बच्चे को समस्या आ रही है तो वह समस्या क्यों आ रही है और कौन सी समस्या है और उसका सुधार कैसे हो सकता है, इसके लिए हम निदानात्मक परीक्षण करते हैं। अथवा अधिगम अनुभव में अर्जित ज्ञान की विशिष्टता, कि आपने कितना अच्छा सीखा, कितना बेहतर सीखा या फिर कहाँ कमी रह गई, इसी चीज़ का मूल्यांकन करने के लिए हम diagnostictest कहते हैं। अब आइए, निदानात्मक परीक्षाएं किसी विशिष्ट वस्तुगत इकाई में प्राप्त गुणों के आधार पर छात्रों में सुधार हेतु परामर्श प्रदान करती है। बताया ना, वो एक समस्या है तो उसकी परामर्श प्रदान करती। छात्रों में को सफलता क्यों नहीं मिली, कोई बच्चा अगर फेल हो गया तो क्यों फेल हो गया, उसका क्या कारण है, इसके कारणों को जानने के लिए निदानात्मक परीक्षण का प्रयोग किया जाता है। अब आइए, वास्तव में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य विशिष्ट विषय वस्तु, स्पेशल सब्जेक्ट्स, अधिगम इकाई में प्राप्त गुणों के आधार पर बालक की शैक्षिक विकास में सुधार हेतु समुचित परामर्श देना है। अगर शैक्षिक में कुछ समस्या है तो उस समस्या में सुधार के लिए परामर्श देना है कि बेटा ऐसे नहीं ऐसे करो, या फिर कोई नई तकनीक लगा के उसको वो चीज़ों को बताना है। निदानात्मक परीक्षण क्या होता है? निदानात्मक परीक्षण व्यक्ति की जांच करने के पश्चात किसी एक या अधिक क्षेत्र में उसकी विशेषताओं एवं कमियों को व्यक्त करता है। ये हो गई टोटली थियरी बात, ये हो गई टोटली समझने की बात क्या होता है। देखिए, इससे पहले कि हम इसके उद्देश्य देखें, आइए हम एक प्रैक्टिकल देख लेते हैं। एक प्रैक्टिकल हम समझ जाते हैं। और एक बार आपसे प्रश्न पूछता है मान लीजिए आपसे प्रश्न ये पूछता कि एक निदानात्मक परीक्षण की रचना करिए, ठीक है। तो अब आइए आप हमें यहाँ पे एग्जाम्पल पे समझेंगे। अब मान लीजिए कक्षा 5 का एक विद्यार्थी है, इसको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों की पहचान में समस्या आती है, वो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों की पहचान नहीं कर पाता। अब आपको इस कारण का पता लगाना है कि तुम मतलब उस जानना है कि ये बच्चा स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों को पहचान कर पाता है या नहीं। अगर मान लीजिए आपने कारण पता लगा भी लिया कि नहीं कर पाता है तो उसको सुधार करना है, तो आप कैसे करेंगे? तो आपने इस प्रकार से एक प्रश्नावली की रचना करी, ठीक है। उसमें लिखा कि नीचे दिए गए दो विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान में भरें। अब विद्यार्थी को आपने ये पेपर दिया जिसमें लिखा है राधा प्रतिदिन स्कूल डैश जाता है कि जाती है। अब अगर बच्चे को स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों की पहचान में समस्या होगी तो वो यहाँ गलती करेगा। अगर समस्या में गलती आप फिर जब उसको समझाएंगे तो चीज़ें समझ में आएंगी। इसी को हम निदानात्मक परीक्षण कहते हैं। कारण का पता लगाना कि उसमें कहाँ कमी रह गई है शैक्षिक विकास में और उस पर परामर्श देना, सुधार करना, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि राधा प्रतिदिन स्कूल, तो बच्चा नहीं समझेगा तो गलती करेगा। अगर फिर आप उसको समझाएंगे कि राधा एक स्त्रीलिंग सूचक है, स्त्रीलिंग, तो आप यहाँ पे जाति लिखेंगे, तो राधा प्रतिदिन स्कूल जाती है। मोहन प्रतिदिन फुटबॉल खेलता है या खेलती है, तो बच्चे को आप समझाएंगे, अगर समस्या होगी तो, नहीं तो वो बच्चा खुद कर लेगा। आप समझ जाएंगे कि बच्चे के अंदर पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पहचान में कोई समस्या है या फिर नहीं है। अध्यापिका कक्षा 5 में पढ़ाती है, पढ़ाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप एक क्या करेंगे, निदानात्मक परीक्षण diagnostictest की रचना कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें समझ में आ रही होंगी, राइट। अब एक और है, एक कक्षा 5 का विद्यार्थी, उसको काल, भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल में उसको समस्या है, वो चीज़ें समझ नहीं पाता। तो आपने ठीक वैसे ही कर दिया और बच्चे से पूछा कि राधा अगले सोमवार से विद्यालय, अगले सोमवार से तो जाएगी या जाती है, ऑब्वियसली बात है जाएगी, ठीक है। ये भविष्य काल की बात हो गई। मोहन आज से प्रतिदिन फुटबॉल क्या खेलेगा या खेलता है, आज से खेलेगा, ये भी भविष्य काल की बात हो गई। तो इस प्रकार से आप काल से जुड़ी समस्या पे एक निदानात्मक परीक्षण कर सकते हैं, ठीक है। Last but not the least, अध्यापिका पिछले वर्ष से ही पढ़ाती हैं या पढ़ाएंगी, पिछले वर्ष मतलब भूतकाल की बात करिए। तो दोस्तों कहने का मतलब है कि इस प्रकार से आप एक निदानात्मक परीक्षण कर सकते हैं। अब मैं उम्मीद करता हूं कि आप निदानात्मक परीक्षण के उद्देश्य को अच्छे से समझेंगे और अगर ना भी पढ़ें तो आप अपने मन से या फिर अपने बुद्धि विवेक से ज़रूर लिख सकते हैं कि निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है कि किसी विशिष्ट विषय में छात्र की उपलब्धि की कमी का पता लगाना, ठीक है, विषयगत कमजोरी के कारणों को पता लगाना, अध्ययन अध्यापन प्रक्रिया में सुधार लाना अर्थात शिक्षण एवं सीखने एवं सिखाने की कमजोरी परिस्थितियों का समस्या का निवारण करना। मैं इसीलिए पहले आपको एग्जाम्पल दे दिया, किसी विशिष्ट विषय से जुड़े विषय में पिछड़े हुए बालकों को पहचानना, तदर्थ उनके सुधार हेतु निदान करना, ठीक है। भाषा तथा अन्य विषयों में प्राप्त कमियों के आधार पर मूल्यांकन प्रक्रिया को प्रभावात्मक बनाना, मतलब प्रभावशाली बनाना, परिस्थिति संबंधित कठिनाइयों को निवारण प्रस्तुत सुधार लाना, विषय संबंधित निदान हेतु छात्रों में रुचि एवं क्षमता अनुसार बनाना और छात्रों का सर्वांगीण विकास में सहायता प्रदान करना और कम समय में विषय वस्तु को समझाना और अध्यापक को स्वयं के अध्यापन का मूल्यांकन कि हम कैसे पढ़ा रहे हैं, ठीक है, करने में सहायता प्रदान करता है। So this is all about what diagnostic test. I really hope कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। और दोस्तों अगर चीज़ें समझ में आई हो तो आप एक काम कर दीजिए, आप अच्छे बच्चे हैं, मैं शिकायत नहीं कर रहा हूँ, आप कमेंट में अपनी राय ज़रूर देते हैं कि मेरी वीडियो कैसी लगी और उस राय से मैं अपने और सुधार करता हूँ वीडियोस में, मैं मोटिवेट होता हूँ और और वीडियोस बनाता हूँ। तो हर बार की बात ही, इस बार भी कमेंट में आइए, बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। और दोस्तों इस प्रकार से आप अपने शब्दों में निदानात्मक परीक्षण को लिखिए, इसकी विशेषताएं, इसका उद्देश्य और निदानात्मक परीक्षण की रचना करिए और इस प्रकार से आप एक सेल्फ नोट्स बना लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया इस दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, कहाँ हैं आप, सब्सक्राइब करिए और अपने दूसरे दोस्तों के साथ शेयर करिए, क्लासमेट में भेजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।